इससे पहले भी ये वीडियो अपलोड हो चुका है, लेकिन वो अलग-अलग पार्ट में अपलोड हुआ है। तो आलसी स्टूडेंट हैं तो खोजेंगे तो नहीं, किसी वीडियो पे बहुत सारा व्यूज़ है, बहुत सारे लाइक्स हैं, लेकिन फिर दूसरे पार्ट में कम है, तीसरे पार्ट में और कम है। तो इसलिए मैंने सोचा कि चलिए एक ही वीडियो में, एक कंप्लीट वीडियो में इस पूरे लेसन को पढ़ा देते हैं, ताकि आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन याद करने में प्रॉब्लम ना हो। और ऑब्जेक्टिव जो क्वेश्चंस हैं उसको मैंने कलर कर दिया है, तो उसको आप लोग ज़रूर याद कर लें या कॉपी में नोट कर लें, आप लोगों के एग्जाम के लिए बहुत ही अच्छा होगा। तो चलिए शुरू करते हैं Bharat is my home, जो डॉक्टर Zakir Hussain के द्वारा लिखा गया है। ये लेसन नहीं है, ये कोई चैप्टर नहीं है, बल्कि ये स्पीच है, ये भाषण है जो डॉक्टर Zakir Hussain ने डिलीवर किया था, दिया था जब वो राष्ट्रपति का शपथ ले लिए थे। उसके बाद जब उन-, उन्होंने भाषण दिया था, उसी भाषण का ये एक्सट्रैक्ट है। एक्सट्रैक्ट का मतलब होता है सारांश। सारांश समझते हैं आप लोग? सारांश मतलब जो बहुत बड़ी कहानी को छोटा करके जो लिखा जाता है उसे एक्सट्रैक्ट कहा जाता है। ठीक है, मैंने कई वीडियो में समझाया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। 1897 में इनका जन्म हुआ था और 1969 में इनकी मृत्यु हुई थी। बॉर्न इन हैदराबाद, हैदराबाद में इन्होंने जन्म लिया था। Was one of our greatest freedom fighters, वे हमारे ग्रेटेस्ट फ्रीडम फाइटर्स में से एक थे। देखिए, जहाँ जहाँ मेरा पेन जाएगा उस वर्ड का वही मीनिंग होगा जो मैं बोल रहा हूँ। वैसे बीच बीच में मैं बोलूँगा भी, किसी किसी जो, जो इम्पोर्टेंट वर्ड्स हैं उसका मीनिंग मैं बताऊँगा भी। बहुत ही अच्छा लगेगा। बहुत सारे जो भी आते हैं एक बार वैसे मैं लिख देता हूँ ऊपर में, ऐसे कोई नहीं समझाएगा, वो आप खुद कमेंट कीजिएगा अगर आप पूरा वीडियो देख लेते हैं तो। As well as an eminent educationist, वे एक प्रख्यात शिक्षाविद थे, एक विख्यात एकदम फेमस शिक्षाविद। एजुकेशनिस्ट का मतलब होता है शिक्षा के मामले में जो बहुत पढ़े लिखे होते हैं उनको एजुकेशनिस्ट कहा जाता था, कहा जाता है। तो वे शिक्षा के विद्वान थे, एजुकेशनिस्ट थे, वो, वो भी विख्यात, एमिनेंट, ठीक, और साथ साथ ग्रेटेस्ट फ्रीडम फाइटर्स में से एक थे। Doctor Hussain became the president of India in 1967। Doctor Hussain India के प्रेसिडेंट बने 1967 में और इनकी मृत्यु हो गई 1969 में, मात्र दो साल बाद। अर्लियर ही हैड सर्व्ड, इससे पहले, अर्लियर मतलब इससे पहले, प्रेसिडेंट ब-, बनने से पहले, ही हैड सर्व्ड, उन्होंने सेवा दिया था as the government of Bihar, Bihar के गवर्नमेंट के गवर्नर के रूप में। बिहार के राज्यपाल जो होते हैं गवर्नर, वो थे बिहार के। Bharat is my home is an extract from the speech he gave in 1967। ये जो Bharat is my home है ये एक एक्सट्रैक्ट है फ्रॉम द स्पीच, उनके भाषण से, ही गेव जो उन्होंने दिया था, in 1967 after taking the oath, oath लेने के बाद।
शपथ लेने के बाद एज प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट के रूप में शपथ लेने के बाद उन्होंने ये भाषण दिया था। In his first speech as the president of India, Bharat के राष्ट्रपति के रूप में अपने पहले भाषण में doctor Zakir Hussain pledges himself, doctor Zakir Hussain खुद से प्रतिज्ञा करते हैं to the service of the totality of India's culture. India की जो कल्चर है, जो सभ्यता संस्कृति है, उसकी पूर्ण रूप से वो सर्विस करेंगे, उसकी सेवा करेंगे, उसको बचाएंगे, इस बात की ये शपथ लेते हैं। तो और ये क्या-क्या शपथ लेते हैं, बहुत ही बढ़िया चैप्टर है, बहुत कुछ सीखने को आपको मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबा दें, बढ़िया कंटेंट मिलता है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। I must confess that, doctor Zakir Hussain कहते हैं कि I must confess, मैं अवश्य कन्फेस करता हूँ, स्वीकार करता हूँ कि दैट I am overwhelmed, कि मैं एकदम अभिभूत हूँ, खुशी, बहुत ज़्यादा खुश हूँ। I am overwhelmed by the trust, उस विश्वास से, उस भरोसे को लेकर के, भरोसा जो मेरे पीपल ने, my people have placed in me, मे, मुझ पर, इन मी, मेरे ऊपर, मुझ में जो मेरे लोगों ने जो भरोसा किया है उसको लेकर के मैं ओवरवेल्म्ड हूँ, खुश हूँ। By electing me to the highest office in the land, मुझे ये जो धरती है, जो Bharat धरती है, Bharat भूमि है, इस देश के हाईएस्ट ऑफिस पर, राष्ट्रपति इस देश का प्रथम पहला व्यक्ति होता है, फर्स्ट मैन, ठीक है। किसी को अगर मौत की सज़ा हो जाती है तो कोई नहीं बचा सकता, सिर्फ प्रेसिडेंट बचा सकते हैं। और देश का सबसे ऊंचा पद राष्ट्रपति होता है, प्रेसिडेंट होता है। इसलिए वो कह रहे हैं कि electing me to the highest office in the land, इस धरती के, इस देश के सबसे ऊंचे ऑफिस में मुझे बिठा करके, चुन करके, जो लोगों ने मुझ पर भरोसा किया है उसके लिए मैं सबका शुक्रगुजार हूँ। ठीक है, और उन्होंने कहा था, तो ये पूरा नहीं लिखा हुआ है, पहले ही बताया मैंने, एक्सट्रैक्ट है, सारांश है, छोटा छोटा करके हर एक पैराग्राफ से थोड़ा थोड़ा करके दिया हुआ है। तो चलिए देखते हैं। Doctor Radhakrishnan brought to the presidency. अब अचानक से डॉक्टर राधाकृष्णन की बात यहाँ, यहाँ पे कहाँ, कहाँ से आ गई? आप लोग पहचानते हैं डॉक्टर राधाकृष्णन को? जरूर पहचानते होंगे। टीचर्स डे आप लोग सेलिब्रेट करते हैं, तो डॉक्टर राधाकृष्णन कोई टीचर नहीं थे, फिर भी उनके नाम पर टीचर्स डे मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि उन्होंने इंडिया के सिविलाइजेशन और कल्चर को लेकर के, यहाँ के लोगों को न्याय मिले, इसको लेकर के जो उन्होंने काम किया था, लोग आराम से जी सके, इसको लेकर के जो उन्होंने काम किया था। अब क्या काम किया था इसके लिए डिटेल्स में आपको पढ़ना पड़ेगा। इसके लिए उस समय के जो स्टूडेंट्स थे वो खुद गए थे डॉक्टर राधाकृष्णन के पास कि सर हम आपके नाम पर टीचर्स डे मनाना चाहते हैं, क्योंकि आप सारे टीचर्स के टीचर हैं, क्योंकि आप टीचर्स को सिखा रहे हैं कि कैसे देश में एकता और अखंडता बनाई, बना के रखा जा सके, अब अलग-अलग धर्मों के बीच में सामंजस्य जो है, तालमेल, वो बना के रखा जा सके। तो ये इसलिए आप टीचर्स के टीचर हैं, इसलिए हम आपके नाम पर, आपके बर्थडे के नाम पर, बर्थडे को हम लोग टीचर्स डे के रूप में सेलिब्रेट करना चाहते हैं। तो तब से राधा कृष्णन के नाम पर टीचर्स डे मनाया जाता है। और इन्होंने इस चैप्टर में क्यों जिक्र किया है? क्योंकि इनसे पहले जो भारत के राष्ट्रपति थे डॉक्टर Zakir Hussain से पहले वो राधा कृष्णन ही थे। तो डॉक्टर राधा कृष्णन जब कोई किसी पद से किसी पद पर जाता है तो अपने पहले वाले पदाधिकारी के बारे में, अपने पहले वाले जो ब-, बैठे रहते उस पद पर, उसके बारे में ज़रूर कुछ बोलता है। तो इसलिए उन्होंने उनके बारे में ये पैराग्राफ डॉक्टर राधा कृष्णन के बारे में ही है। क्या लिखा इन्होंने? Doctor Radhakrishnan brought to the presidency. Doctor Radhakrishnan ने प्रेसिडेंसी में लाया। प्रेसिडेंसी मतलब वो राष्ट्रपति का जो ऑफिस है, वो जो कार्यकाल है, जो काम करने की, जो काम करने का जो तरीका है, वो सारा मतलब राष्ट्रपति से रिलेटेड सब कुछ, उसी को प्रेसिडेंसी कहा जाता है। तो उन्होंने प्रेसिडेंसी में क्या लाया? अ मेंटल इक्विपमेंट, एक मानसिक इक्विपमेंट लाया, एक मानसिक यंत्र लाया। मानसिक यंत्र का मतलब यहाँ पर ये होगा कि एक दिमाग को बदलने वाला जो सोच होता है वो उन्होंने यहाँ पर लाया। A degree of erudition and wealth of experience rarely to be found anywhere. A degree of erudition, erudition का मतलब होता है पांडित्य या विद्वता। विद्वता मतलब विद्वान, विद्वता, विद्वता, ठीक है। उन्होंने क्या लाया यहाँ पर? विद्वता लाया, विद्वान जो नॉलेज होता है, ढेर सारा ज्ञान लाया, एंड वेल्थ ऑफ एक्सपीरियंस और अनुभव का धन लाया, rarely to be found anywhere, जो बड़ा मुश्किल से, रेयर, रेयर मतलब होता है दुर्लभ, बहुत दुर्लभता से कहीं पाया जाता है, ऐसा एक्सपीरियंस और ऐसी विद्वता, ऐसा ज्ञान का भंडार डॉक्टर राधाकृष्णन प्रेसिडेंसी में लेकर के आए। ड्यूरिंग अ लाइफ टाइम, पूरे जीवन के दौरान, लाइफ टाइम मतलब संपूर्ण जीवन, अपने लाइफ टाइम के दौरान devoted to the pursuit of knowledge and truth. Pursuit का मतलब होता है खोजना या पीछा करना, तलाश करना, ठीक है। तो वो पूरे जीवन नॉलेज, ज्ञान और सत्य की खोज में रहे doctor Radhakrishnan. He has done more than probably any other man to bring out and explain Indian philosophical thought and the oneness of all, all the spiritual values. क्या किया उन्होंने? He has done more than probably any other man, किसी भी अन्य व्यक्ति से शायद ही, शायद ज़्यादा उन्होंने किया है। ही हैज़ डन, उन्होंने किया है, He has done more than probably शायद एनी अदर मैन, किसी भी आदमी से ज़्यादा उन्होंने किया है, to bring out and explain Indian philosophical thoughts. India का जो फिलोसफिकल थॉट है, इंडिया का फिलोसफिकल थॉट क्या है, ये मैंने डिटेल्स में Indian Civilization and Culture जो Mahatma Gandhi के द्वारा लिखा गया है उसमें मैंने एक्सप्लेन किया है, तो ज़रूर वो वाला वीडियो देखिए, ठीक है। बहुत सारे वीडियो कमेंट्स और लाइक्स हैं उस पर, बहुत अच्छा वीडियो है, उसमें मैंने बढ़िया से Indian Civilization and Culture को एक्सप्लेन किया है, ठीक है। फिर भी मैं छोटा सा बता देता हूँ। इंडिया का जो जो थीम है, इंडिया के सिविलाइजेशन का जो थीम है वो है simple living and high thinking. ये हमारा सदियों पुराना ये हमारी सोच रही है इंडिया की। रहन सहन साधारण होना चाहिए लेकिन सोच हाई होनी चाहिए। लेकिन आज आजकल क्या हो रहा है, एकदम उल्टा हो रहा है, उलट हो रहा है। लोगों का देखिएगा कि एकदम हैट पैट लगा के, एकदम जूता मोजा लगा के, एकदम टाई बेल्ट लगा के, चश्मा लगा के, एकदम तेरे नाम वाला वो बाल को एकदम ऊपर मंकी कट, वो कौन सा कट होता है वो कटा के, वो एकदम तैयार रहता है, एकदम हैट पैट में रहता है, एकदम हाई लिविंग हो जाता है उसका। और थिंकिंग उसका देखिएगा, सोच उसका देखिएगा, एकदम घटिया सोच रहता है, ठीक है। कुछ पूछ लीजिए नॉलेज वाली बात तो एकदम मुंह बाप देगा ऐसे, आ आ ये क्या हो गया। उससे पूछिए, वो ये आजकल का जो दौर है उसके बारे में पूछिए, गलत गलत बात बात पूछिए, वो गंदी बातें पूछिए, वो बता देगा आपको। लेकिन जो ज्ञान की बातें हैं, जो हमारी जो हमारी जड़ है, Indian Civilization की जो जड़ है, उसको लोग खोते जा रहे हैं, ठीक है। तो उनको ब्रिंग आउट करने के लिए, उसको उसको लाने के लिए, उसको प्रकाशित करने के लिए और उसको एक्सप्लेन करने के लिए उन्होंने किसी भी दूसरे व्यक्ति से बहुत ज़्यादा किया है डॉक्टर राधा कृष्णन ने। And the oneness of all true spiritual values, और जो सारे जो सच्चे स्पिरिचुअल वैल्यूज़ हैं, जो आध्यात्मिक जो मूल्य हैं, सभी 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 धर्मों के जो आध्यात्मिक मूल्य हैं, स्पिरिचुअल वैल्यूज़ हैं, उनमें एकता स्थापित करने के लिए उन्होंने बहुत कुछ किया है। He has never lost his faith in the essential humanity of man and he himself has never ceased to champion the right of all men to live in dignity and with justice. देखिए, he has never lost his faith, उन्होंने अपना भरोसा नहीं खोया है, कभी नहीं खोया है। In the essential humanity of man, इंसान की जो एसेंशियल ह्यूमैनिटी है, जो आवश्यक मानव मानवता है, उसमें उन्होंने भरोसा नहीं खोया है कभी। मतलब वो ये मानते हैं कि इंसान में मानवता होती ही है, सब में होती है, किसी में किसी कारण से दिखती नहीं है, या वो खुद मजबूरी में या अपने अगल बगल के रहन सहन की वजह से, एनवायरनमेंट की वजह से अपनी मानवता भूल जाता है, लेकिन सबके अंदर मानवता होती है। And he himself has never ceased और वो खुद कभी नहीं रुके हैं, सीज मतलब होता है रुकना, वो खुद कभी नहीं रुके हैं to champion the right of all men, हर एक इंसान का जो राइट है, जो अधिकार है, उसको सपोर्ट। चैंपियन का मतलब यहाँ पर चैंपियन वाला वो जो जीत जाता है वो चैंपियन वाला नहीं होगा, यहाँ पर होगा चैंपियन का मतलब सपोर्ट करना, ठीक है। तो उन्होंने प्रत्येक इंसान, ऑल मेन, सभी लोगों का जो राइट है, जो अधिकार है, उसको सपोर्ट करने से कभी नहीं रुके हैं। टू लिव इन डिग्निटी, ताकि वो सारे लोग डिग्निटी में जी सकें, एंड विद जस्टिस। डिग्निटी का मतलब एकदम शान शौकत, इज्जत की, इज्जत की ज़िंदगी जी सकें सारे लोग, और पूरे जस्टिस, पूरे न्याय के साथ जी सकें। इस, इसमें उन्होंने कोई, उन्होंने वो पीछे नहीं हटे हैं, उन्होंने किया है। I can only assure you, मैं केवल आपको भरोसा दिला सकता हूँ, that I enter this office, कि मैं इस ऑफिस में इंटर करता हूँ, प्रवेश करता हूँ, in a spirit, in a spirit of prayerful humility, एकदम प्रार्थना पूर्वक विनम्रता के साथ, प्रार्थना पूर्वक विनम्रता वाले जोश के साथ मैं इस ऑफिस में आता हूँ। मतलब जब मैं इस ऑफिस में, इस राष्ट्रपति के ऑफिस में घुसता हूँ तो मैं एकदम सर झुका करके घुसूंगा, सर झुका करके एकदम पूरी विनम्रता के साथ जाऊंगा, पूरे इज्जत, उस कुर्सी की इज्जत मैं बचाऊंगा। ये मैं आपको अश्योर कर सकता हूँ, क्योंकि आज तो मेरा शपथ ग्रहण ही है, कार्यकाल मेरा बाकी है, तो, तो, तो मैं भरोसा ही दिला सकता हूँ ना आपको। ये Dr. Zakir Hussain कह रहे हैं। एंड टोटल डेडिकेशन, और पूरे डेडिकेशन के साथ, पूरे समर्पण भाव के साथ मैं आपकी सेवा करूंगा, यहाँ के संविधान की और स्पिरिचुअल वैल्यूज़ की सेवा करूंगा। I have just taken the oath of loyalty to the constitution in India, of India. India का जो कॉन्स्टिट्यूशन है, जो संविधान है, उसके प्रति जो लॉयल्टी है, जो वफादारी है, उसके लिए मैंने शपथ ले लिया है। इट इज़ द, देखिए यहाँ पर तो सिर्फ पढ़ाई होती है, लेकिन अगर आपको मुझसे अच्छे से जुड़ना हो तो आप मेरे इंस्टाग्राम पे Nishant sir ऑफिशियल सर्च कीजिएगा तो मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट आएगा, वहाँ पर आप फॉलो कर सकते हैं मुझे। और फेसबुक पे Nishant sir सर्च कीजिएगा तो आपको पेज मिलेगा, जहाँ पर आपको छः साढ़े छः हज़ार सिक्स पॉइंट फाइव के फॉलोअर्स हैं मेरे, वहाँ पर मैं व्लॉग बनाता हूँ। और यूट्यूब पे इस चैनल में जाइएगा तो सबसे ऊपर में ही Nishant sir व्लॉग करके चैनल है, वहाँ पर भी आप जुड़ सकते हैं, जुड़िए, अच्छा लगेगा, ठीक है। चलिए, और ख़ास करके जो मैथिली जो समझते हैं, मैथिली लैंग्वेज, वो तो ज़रूर फॉलो कर लीजिए हर जगह, आपको बहुत ही इंजॉय इंजॉय मिलेगा वहाँ पर। और धीरे धीरे मैं मैथिली अभी स्टार्ट किया हूँ क्योंकि वो मेरा मदर टंग है, और धीरे धीरे हिंदी पर भी आऊँगा, तो आप लोग फॉलो कर लें, बहुत ही अच्छा लगेगा आपको। तो आप जा कर के Nishant sir पेज है वहाँ पर ज़रूर देखिए एक बार फेसबुक पे। Constitution of a comparatively new state, ये जो कॉन्स्टिट्यूशन है इंडिया का, वो कंपैरेटिवली तुलनात्मक रूप से दूसरे स्टेट के, मतलब दूसरे देश की अगर तुलना की जाए तो कंपैरेटिवली जो है यहाँ का जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो एक नया है, नया, नए स्टेट का कॉन्स्टिट्यूशन है। Which its free citizens have, जो यहाँ के फ्री सिटीजन्स के पास है। For the first time in history, history में पहली बार ऐसा हुआ है जो इंडिया के लोगों को कॉन्स्टिट्यूशन मिला है, संविधान मिला है। गिवन टू देमसेल्व्स, जो उनको प्रदान किया गया है, दिया गया है। It is the young state of an ancient people, यह एंशियंट पीपल का, पुराने लोगों का एक नया देश है। हु, जिन्होंने या जिसने, थ्रू द लॉन्ग मिलेनिया, हजारों वर्षों से, and through cooperation of diverse ethnic elements, और कई सारे, डाइवर्स मतलब होता है अनेक, जो एथनिक एथनिक एलिमेंट्स हैं, जो जातीय जो मूल्य हैं, जो तत्व हैं, उनके सहयोग से, हजारों वर्षों से उनके सहयोग से, हैव स्ट्राइवन, उन्होंने कड़ी मेहनत किया है यहाँ के लोगों ने, टू रियलाइज टाइमलेस, और उन्होंने महसूस किया है कि ये जो हमारा जो एलिमेंट्स है, जो एथनिक एलिमेंट्स है, जो जातीय जो तत्व हैं, वो सारे के सारे जो है वो टाइमलेस हैं, समय के साथ बदलने वाले नहीं हैं, स्थिर हैं। Absolute values in their own peculiar way, और उनकी जो अपनी जो पिकुलियर वे है, जो उनकी जो खास, उनका जो खास रास्ता है उन जातियों के, उन धर्मों का, उनका जो एब्सोल्यूट वैल्यू है, जो एकदम एकदम जो मूल्य है उनका, अच्छा मूल्य, उसको उन्होंने पहचान लिया है, ठीक है। और ऐसे मूल्य कभी बदलने वाले नहीं, और वो मूल्य अच्छे हैं। अगर यहाँ पर आप थोड़ी देर के लिए सोचिए, थोड़ी देर के लिए सोचिए कि देखिए, जातिवाद जो जाति है वो तो कभी ख़त्म हो नहीं सकता इंडिया से, ये हंड्रेड परसेंट फिक्स है कि जाति जो है वो कभी ख़त्म नहीं हो सकता जब तक यहाँ की पॉलिटिक्स, गंदी पॉलिटिक्स चलेगी तब तक। लेकिन अगर यहाँ के जातियों को अगर मिला के एक करके अगर काम किया जाए, ऊंच नीच का भाव अगर ख़त्म कर दिया जाए, तो यहाँ की जातियाँ Bharat के विकास में कितना योगदान कर सकती है। और, और Bharat विश्वगुरु रहा है, Bharat विश्वगुरु रहा है, क्योंकि उस समय भी भेदभाव था, लेकिन आज के डेट में जो है वो ही भेदभाव जो बहुत पुराने समय में भेदभाव था वो उतना भेदभाव नहीं था जितना कि आज पॉलिटिशियंस के द्वारा लोगों के मन में भर दिया गया है। तो यहाँ के जातियों को एक करके अगर विकास के राह पर आगे बढ़े, ऊंच नीच का भेद खत्म करके, बस जाति रहे लेकिन ऊंच नीच का भेद भेद नहीं रहे, ठीक है, मनमुटाव न रहे, तो हमारा देश कहाँ से कहाँ पहुँच जाएगा। आई प्लेज माई सेल्फ, मैं खुद से प्रतिज्ञा करता हूँ, Dr Zakir Hussain कह रहे हैं, to the service of those values, और उन जातियों के जो वैल्यूज़ हैं, जो मूल्य हैं, उनकी सेवा करने का मैं शपथ लेता हूँ। फॉर, क्योंकि though some concrete realisation of a value, किसी वैल्यू का जो कोई मूल्य है उसका जो कंक्रीट रियलाइजेशन है, जो ठोस अनुभव है, जो महसूस जो होता है अनुभव, may become inadequate with the change of circumstance, सर्कमस्टांस का मतलब होता है वातावरण, उसका उतने दूर का जो वातावरण है, पर्यावरण है, समय के साथ अगर उसका वातावरण जो सर्कमस्टांसेस है उसके बदलने के साथ हो सकता है कि वो वैल्यूज़ जो है वो अधूरा हो जाए, उसका वैल्यू जो है वो कम हो जाए, लेकिन the value remains eternally valid, लेकिन वो वैल्यू हमेशा वैलिड रहेगा, शाश्वत रहेगा, सही रहेगा। And presses for newer and fresher realization, और उससे एक नया और एकदम ताज़ा रियलाइजेशन अनुभव हमको मिल सकता है। यहाँ के जातिवाद को, जाति विभेद को बद से बदतर बनाने का कोशिश किया जा रहा है, बल्कि उसे ज़रूरत था कि उसे और रिफॉर्म करने का, उसे और अच्छा बनाने का, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा है। तो वो जो रियलाइजेशन है वो इटरनली वैलिड है और वो हमेशा प्रेस करती है, दबाव डालती है for newer and fresher realization, एक नए और एक ताज़े रियलाइजेशन का अनुभव का, जो एक नया और ताज़ा अनुभव हो। The past is not dead and static, जो पास्ट है हमारा, जो अतीत है, वो डेड और स्टैटिक नहीं है, वो मरा हुआ और रुका हुआ नहीं है। It is alive and dynamic, ये जिंदा है और गतिशील है, चल रहा है, हमारा पास्ट अभी भी जिंदा है। And is involved in in determining the quality of our present and the prospects of our future. And वो जो हमारा पास्ट है वो इन्वॉल्व्ड है, लगा हुआ है, in determining the quality of our present, हमारा जो वर्तमान है उसके क्वालिटी को डिटरमाइन करने में, निर्धारित करने में, कि हमारे प्रेजेंट, हमारे वर्तमान की जो गुणवत्ता है, जो क्वालिटी है, उसको निर्धारित करने में लगी हुई है। And the prospects of our future, और हमारे फ्यूचर का जो प्रोस्पेक्ट्स है, जो हमारी संभावनाएं हैं, क्या क्या हम अच्छा कर सकते हैं, बेहतर कर सकते हैं अपने फ्यूचर में, उस उसमें हमारा जो पास्ट है वो हमें मदद कर रहा है। The process of its constant renewal is indeed the process of growth of national culture and national character. The prospects, the process of its constant renewal, इसके रिन्यूअल करने का जो प्रोसेस है, जो लगातार, मतलब हमारा जो पास्ट है, हमारा जो कल्चर है, हमारा जो सिविलाइजेशन है, उसको कॉन्स्टेंटली, लगातार रीन्यू करने का जो प्रोसेस है, जो नया करने का जो तरीका है, वो कौन सा तरीका है? The process of growth of national culture and national character. वो हमारे नेशनल कल्चर, हमारा राष्ट्रीय संस्कृति एंड नेशनल कैरेक्टर और हमारे राष्ट्रीय चरित्र के वृद्धि का तरीका है। It is the business of education, यह एजुकेशन का बिजनेस है, यह शिक्षा का काम है। एज आई सी इट, जैसा कि मैं देखता हूँ, To minister this constant renewal, इस कांस्टेंट रिन्यूअल को, इस लगातार नए करने के तरीके को मिनिस्टर करना, समर्थन करना। शिक्षा का उद्देश्य यही है कि हम अपनी सभ्यता संस्कृति को लगातार उसको नया करते जाएं, उसको और बेहतर बनाते जाएं। एंड बंटवारा नहीं, मैं वही बार बार कह रहा हूँ कि हमारा जो हमारा जो गंदे जो नेता हैं वो हमारे हमारे सभ्यता और संस्कृति को दिन दूनी और रात चौगुनी बद से बदतर करते जा रहे हैं, लोगों के मन में फूट डालते जा रहे हैं, एक दूसरे के प्रति भड़का रहे हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। वो कह रहे हैं कि एजुकेशन का जो बिजनेस है, जो काम है, जैसा कि मैं देखता हूँ, वो है हमारे सभ्यता संस्कृति को कॉन्स्टेंटली रिन्यू करना, यही है उसका काम। एंड और आई मे बी फॉरगिवन, मुझे माफ़ किया जाना चाहिए या मुझे माफ़ किया जा सकता है। The presumption that my choice to this high office has mainly, कि मेरा जो प्रिजम्पशन है, कि मेरा जो तर्क है, जो मेरा अनुमान है कि मेरा जो चॉइस है, जो मैं जो मुझे पसंद है, टू दिस हाई ऑफिस, ये जो हाई ऑफिस है, राष्ट्रपति का जो ऑफिस है, उसके लिए जो मेरा चॉइस है, मेरा चॉइस क्या है, हैज़ मेनली, वो मुख्य रूप से मेरा चॉइस यही है, इफ़ नॉट इंटायरली, संपूर्ण रूप से नहीं, मुख्य रूप से, been made on account of my long association with the education of my people, कि मेरा जो लॉन्ग एसोसिएशन है, जो मेरी लंबी जो मेरा लंबा जो साथ रहेगा, एसोसिएशन सहयोग रहेगा मेरे लोगों के साथ, वो रहेगा शिक्षा का सहयोग। मैं अपने लोगों को शिक्षित करने में पूरा योगदान दूंगा, पूरा समय दूंगा। I maintain that education, I maintain that, मैं मेंटेन करता हूँ कि education is a prime instrument, कि एजुकेशन जो है वो एक प्राइम इंस्ट्रूमेंट है, एक प्रमुख यंत्र है ऑफ नेशनल पर्पस, जो राष्ट्रीय पर्पस है, जो राष्ट्रीय उद्देश्य है, उसके लिए। जो राष्ट्रीय उद्देश्य क्या होता है, देश को आगे बढ़ाना, देश को शिक्षित करना, Bharat को विश्व गुरु बनाना। तो ये वो आई मेंटेन दैट, मैं मेंटेन करता हूँ या मैं मेंटेन करूँगा अपने फ्यूचर में, Dr. Zakir Hussain कह रहे हैं, मैं मेंटेन करूँगा कि education is a prime instrument, कि एजुकेशन जो है वो एक प्राइम इंस्ट्रूमेंट है, एक मुख्य यंत्र है ऑफ नेशनल पर्पस, राष्ट्रीय उद्देश्य को प्राप्त करने का। And that quality of education is inescapably involved in the quality of nation, और वो जो क्वालिटी है एजुकेशन का, ये जो क्वालिटी अभी हम बताए हैं, वो जो क्वालिटी है एजुकेशन का, इज इनएस्केपेबली इन्वॉल्व्ड, वो अपरिहार्य रूप से, मतलब अनिवार्य रूप से इन्वॉल्व्ड है, शामिल है in the quality of the nation, राष्ट्र के गुण में, राष्ट्र के क्वालिटी में। अगर आ, हमारे एजुकेशन का क्वालिटी बढ़ता है तो हमारे राष्ट्र का क्वालिटी बढ़ेगा, इसलिए अपने एजुकेशन के क्वालिटी पर बढ़ाने पर जोर देना चाहिए, ठीक है, ना कि जात धर्म में भेदभाव करने पर, ठीक है। चलिए अगला पैराग्राफ देखते हैं।
आई देयरफॉर, मैं इसलिए प्लेज माई सेल्फ, खुद से शपथ लेता हूँ, खुद से प्रतिज्ञा करता हूँ, to the loyalty of our past culture, हमारा जो पास्ट कल्चर है उसके प्रति वफादार रहूँगा, ऐसी प्रतिज्ञा करता हूँ। From wheresoever it may have come, चाहे जहाँ से भी वो आया हो, हमारा जो पास्ट कल्चर है वो चाहे जहाँ से भी आया हो, उसकी मैं कद्र करूँगा, उसके प्रति मैं वफादार रहूँगा। एंड एंड और बाय होम सो एवर, और जिसके द्वारा भी वो कल्चर लाया गया हो, जिसके द्वारा वो संस्कृति लाई गई हो, उसकी मैं कद्र करूँगा, उसके प्रति मैं वफादार रहूँगा। क्योंकि भारत जो है वो अनेकताओं का देश है, यहाँ पर अलग-अलग सभ्यता संस्कृति आपको मिल जाएंगे। आप ऐसा कहावत है, ऐसा मानना है कि भारत में हर एक 20 किलोमीटर या 30 किलोमीटर के रेंज पर जो कल्चर है वो बदल जाता है। लोगों के बोलने का तरीका, लोगों के खान पान, रहन सहन में थोड़ा थोड़ा बदलाव आ जाता है। तो कहते हैं कि चाहे जहाँ से भी हमारा पास्ट कल्चर आया होगा या चाहे जिसने भी लाया होगा, उसके प्रति मैं वफादार रहूँगा, लॉयल रहूँगा, ऐसी मैं प्रतिज्ञा करता हूँ। आई प्लेज, हाँ, it may have been contributed, और जिसके द्वारा ये कंट्रीब्यूट किया होगा उसके प्रति। आई प्लेज माई सेल्फ, मैं खुद से प्रतिज्ञा करता हूँ, to the service of the totality of my country's culture, और हमारे कंट्रीज़ का जो कल्चर है, हमारे देश का जो कल्चर है, उसके प्रति टोटलिटी, पूर्ण रूप से उसकी सेवा करने का मैं प्रतिज्ञा करता हूँ। आई प्लेज, मैं प्रतिज्ञा करता हूँ, my loyalty to my country, मेरे देश के प्रति मैं वफादार रहूँगा, मेरी वफादारी रहेगी, ऐसी प्रतिज्ञा करता हूँ। इररिस्पेक्टिव ऑफ रिलीजन और लैंग्वेज, बिना भाषा, लैंग्वेज और बिना धर्म में भेदभाव किए मैं उनकी, उनके प्रति वफादार रहूँगा। आई प्लेज माई सेल्फ, मैं खुद से प्रतिज्ञा करता हूँ, to work for its strength and progress, कि मैं इसके स्ट्रेंथ, इस देश के ताकत और इस देश के विकास के लिए मैं वर्क करूँगा, मैं काम करूँगा। And for the welfare of its people, और यहाँ के लोगों के वेलफेयर के लिए, कल्याण के लिए मैं काम करूँगा। Without distinction of caste, distinction का मतलब होता है भेदभाव, बिना किसी कास्ट में भेदभाव किए, जाति में भेदभाव किए, कलर, बिना किसी रंग में भेदभाव किए, गोरे काले में भेदभाव नहीं करूँगा। काले गोरे का भेद नहीं, हर दिल से हमारा नाता है, ऐसा है हमारा देश का कल्चर जो है वो ऐसा है। तो वो कह रहे हैं Dr. Zakir Hussain कि ना किसी जाति में भेदभाव करूंगा, ना कलर में भेदभाव करूंगा, और क्रीड, ना ही धर्म में भेदभाव करूंगा, पंथ, चाहे किसी भी धर्म या पंथ के मानने वाले लोग हैं, मैं बिना किसी उसमें भेदभाव किए मैं लोगों के वेलफेयर के लिए काम करूंगा। द होल ऑफ भारत, पूरा Bharat, is my home, मेरा घर है, and its people are my family, और यहाँ के लोग मेरे फैमिली हैं, मेरा परिवार है। द पीपल हैव चूजन, लोगों ने चुना है, द पीपल हैव चूजन, लोगों ने चुना है, to make me the head of this family, मुझे इस परिवार का मुखिया बनाने का चुना है, मुझे इस परिवार का मुखिया बनाया है। राष्ट्रपति परिवार का, पूरे देश का मुखिया होता है, पहला व्यक्ति होता है। और Dr Zakir Hussain आज राष्ट्रपति के पद पर बैठे हुए हैं, इसलिए कह रहे हैं कि the people have chosen to make me the head of this family, इस परिवार का मुखिया बनाया है लोगों ने मुझे, फॉर अ सर्टेन टाइम, एक निश्चित समय के लिए। It shall be my earnest endeavour, और ये मेरा पूरा एकदम प्रयास होगा। अर्नेस्ट मतलब होता है एकदम दिल से, और इंडेवर मतलब होता है प्रयास। मेरा एकदम दिल से प्रयास होगा to seek to make this home, कि मैं इस घर को बनाऊं, क्या बनाऊं, स्ट्रांग एंड ब्यूटीफुल, मजबूत बनाऊं और सुंदर बनाऊं, अ वर्दी होम, एक रहने लायक घर बनाऊं, इस देश को, इस Bharat को एक वर्दी होम, एक रहने लायक घर बनाऊं, या एक लायक एकदम सुंदर एकदम लाजवाब घर बनाऊं, इस देश को लाजवाब बनाऊं। फॉर अ ग्रेट पीपल, महान, यहाँ के महान लोगों के लिए, उन्होंने यहाँ के लोगों को महान कहा है, यहाँ के महान लोगों के लिए एक महान देश बनाऊं, ऐसी मेरी, ऐसा मेरा, मेरी इच्छा है। इंगेज्ड, और यहाँ के जो लोग हैं इंगेज्ड इन फैसिनेटिंग टास्क, और यहाँ के लोग जो हैं वो फैसिनेटिंग टास्क में, एक एकदम मनमोहक काम में इंगेज्ड हैं, लगे हुए हैं। Of building up a just and prosperous and graceful life, और यहाँ के लोगों का जो लाइफ है वो जस्ट हो, मतलब एकदम न्यायपूर्ण हो, प्रॉस्पेरस हो, समृद्ध हो, एंड ग्रेसफुल लाइफ हो, एकदम सुखी सुखी समृद्ध जिंदगी हो, ये बनाने में मैं लगा रहूँगा, लगा हुआ हूँ। चलिए अगला पैराग्राफ देखते हैं। The family is big and is constantly growing. Family जो है, हमारा परिवार जो है, ये इंडिया जो है वो बहुत बड़ा है, इज़ बिग बड़ा है, एंड इज़ कॉन्स्टेंटली ग्रोइंग, और लगातार बढ़ रहा है, ग्रो कर रहा है, वृद्धि कर रहा है, at a rather inconveniently fast pace, एकदम तीव्र गति से। इनकन्वीनियंटली का मतलब होता है असुविधाजनक, इनकन्वीनियंटली का मतलब होता है असुविधाजनक तीव्र गति से विकास कर रहा है, वृद्धि कर रहा है। We shall each one of us, हम सभी, हम में से प्रत्येक, ईच वन ऑफ अस, हम में से प्रत्येक, we shall have to participate, हमें पार्टिसिपेट करना होगा, अनस्पेरिंगली, निसंकोच, बिना संकोच किए, in building its new life, इसके नए लाइफ को बिल्ड करने में, बनाने में, हमारे देश के नए लाइफ को बिल्ड करने में हमें निसंकोच पार्टिसिपेट करना होगा, क्योंकि हमारा जो देश है वो इनकन्वीनियंटली फास्ट पेस पर, तीव्र गति पर विकास कर रहा है।
ठीक है, उसके बाद है each in his own way, सभी को अपने तरीके से काम करना पड़ेगा, पार्टिसिपेट करना पड़ेगा, जो जहां है वहीं पार्टिसिपेट करना पड़ेगा इस देश के विकास में। फॉर शीर साइज, ये जो शीर साइज है, शीर साइज का मतलब होता है बहुत विशाल साइज, बहुत विशाल साइज। हाँ, the task ahead of us, हमारे सामने, अहेड ऑफ अस, हमारे सामने जो टास्क है, ये जो शीर साइज का जो टास्क है, बहुत विशाल जो टास्क है, जो काम है, आर सो डिमांडिंग, वो बहुत ज़्यादा डिमांडिंग है, डिमांड करती है, मांग करती है दैट कि नो वन कैन अफोर्ड, कोई भी व्यक्ति अफोर्ड नहीं कर सकता है, टू सिट बैक, आराम से बैठा रहे, एंड जस्ट वॉच, और देखता रहे, और let frustration become endemic in our country, और फ्रस्ट्रेशन जो है, निराशा जो है, हताशा जो है, वो हमारे देश में, इन आवर कंट्री, हमारे देश में एंडेमिक हो जाए, अस्थायी रूप से रहे। ऐसा करने के लिए, ऐसा होने के लिए कोई भी व्यक्ति आराम से बैठ करके नहीं रह सकता है, सबको काम करना पड़ेगा, काम करना पड़ेगा सबको, कोई बैठ के नहीं रह सकता है। The situation demands of us, situation हमसे डिमांड करती है, मांग करती है। अभी जो सिचुएशन है, जो स्थिति है, उस समय भारत की स्थिति बहुत ज़्यादा ख़राब थी, अभी भी ख़राब ही है, लेकिन उस समय बहुत ज़्यादा ख़राब थी। ठीक है, और क्या डिमांड करती है हमसे कि work work and more work, कि हम लोग काम करें, काम करें और खूब काम करें। Silent and sincere work, silently काम करें, चुपचाप काम करें और एकदम सिंसियर होकर के काम करें, एकदम मन लगा करके काम करें। Solid and steady reconstruction of the whole material and cultural life of our people. ठीक है, क्या डिमांड करती है कि सॉलिड एंड स्टीडी रिकंस्ट्रक्शन, ये जो ठोस और ये जो लगातार रिकंस्ट्रक्शन होगा हमारे देश का, जो पुनर्निर्माण हो रहा है हमारे देश का, of the whole material and cultural life, ये जो मटेरियल लाइफ है, जो भौतिक जो ज़िंदगी है ऐशो आराम वाली, और जो कल्चरल लाइफ है, जो सांस्कृतिक जीवन है, उस दोनों के, दोनों का जो विकास होगा हमारे लोगों के ज़िंदगी में, दोनों साथ साथ चलेगा। उसका जो रिकंस्ट्रक्शन हो रहा है वो तेज़ी से हो, एकदम सॉलिड एंड स्टीडी रिकंस्ट्रक्शन हो उसका। इसलिए हमें काम, काम और सिर्फ काम करना पड़ेगा। दिस वर्क, और ये जो काम है, ये जो हमें काम करना है, तो कौन सा काम करना है, ये काम क्या है, कौन सा काम है, दिस वर्क, ये जो काम है, एज आई सी इट, जैसा कि मैं देखता हूँ, हैज़ टू आस्पेक्ट्स, इसके दो आस्पेक्ट्स हैं, दो पहलू हैं इसके। वर्क ऑन वंस सेल्फ, खुद पर काम करना, and work for the society, और समाज के लिए काम करना। दो तरीके से इंसान काम कर सकता है, या तो खुद पर काम करे या अपने सोसाइटी के लिए काम करे।
अराउंड, अपने चारों बगल के सोसाइटी के। They are mutually fruitful aspects of our work, और ये जो दोनों जो पहलू हैं वो हमारे काम के दोनों ही पहलू जो हैं वो हमारे काम के काम के फ्रूटफुल एस्पेक्ट्स हैं, एकदम फलदायक पहलू हैं, दोनों से फल मिलेगा हमें, इस देश को फल मिलेगा। The work on one's self, खुद के ऊपर जो काम है, is to follow the urge towards moral development, ये हमें मोरल डेवलपमेंट की तरफ ले जाता है। हमारी नैतिक जो विकास है, हमारा नैतिकता जो है, हमारा आचार व्यवहार, शिष्टाचार, काम करने का तरीका, बात विचार, इस पर काम करना ही है हमारा वर्क ऑन वन सेल्फ का मतलब है खुद पर काम करना। और वर्क ऑन वन सेल्फ से क्या होता है, work on one self is to follow the urge towards moral development as a free person. एक फ्री पर्सन के रूप में अपने अंदर के मोरल मोरलिटी को, अपने अंदर के नैतिकता को डेवलप करे, विकास करे, यही है। And under self imposed discipline, और खुद पर सेल्फ इम्पोज्ड डिसिप्लिन, खुद पर थोपी हुई डिसिप्लिन है। ऐसी किसी के दबाव में आकर के आपको अनुशासन में नहीं रहना है, बल्कि आपको अपने आप आप अपने आप को ही खुद से ही अनुशासन में रखने के लिए आपने अपने आप को तैयार कर लिया है, वो है खुद पर काम करना। Which alone can render that development possible, और तभी वो जो डेवलपमेंट है, मतलब ये जो अपने ऊपर जो काम करके जो वर्क करेंगे और जो विकास होगा उसको, वो तभी होगा जब हम अपने ऊपर में डिसिप्लिन को इम्पोज करें, डिसिप्लिन, सभ्यता को, अनुशासन को अपने ऊपर में रखें, अपने लाइफ में उसको लागू करें, ठीक है, तभी ये डेवलपमेंट पॉसिबल है। It end product is a free moral personality, और इसका जो एंड प्रोडक्ट होता है, जब कोई खुद पर काम करता है कोई व्यक्ति, तब अंत में जो फल मिलता है वो क्या मिलता है, एक फ्री मोरल पर्सनैलिटी मिलती है, मतलब एक एकदम फ्री, एकदम आज़ाद नैतिक व्यक्तित्व उभर के आता है। ऐसा व्यक्तित्व उभर के आता है जो किसी का बुरा चाहने वाला नहीं होता है, अच्छा चाहने वाला होता है, उसके पास ज्ञान का भंडार होता है, वो देश का भलाई करता है। We can neglect the end product only at our peril, हम उस एंड प्रोडक्ट को, मोरल पर्सनैलिटी को तभी इग्नोर कर सकते हैं, निगलेक्ट कर सकते हैं, अनादर कर सकते हैं जब हम खतरे में हों, मतलब जब हमारा अंत आएगा, जब हम जब हम नैतिकता को, मोरालिटी को निगलेक्ट करना शुरू करेंगे, अनादर करना शुरू करेंगे, इसका मतलब है कि अब हम पेरिल में चले जा चुके हैं, अब हम संकट में चले जा चुके हैं, हमें सुधर जाना चाहिए, उसी समय नैतिकता को अपने जीवन में लागू कर लेना चाहिए। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं।
दिस एंड प्रोडक्ट, ये जो एंड प्रोडक्ट है, कौन सा एंड प्रोडक्ट? जो फ्री मोरल पर्सनैलिटी जो उभर के आती है, ठीक है। देखिए, आपका परवरिश अगर अच्छे घर में होता है या आपका, आपकी, आपके माता पिता अगर आपको अच्छे संस्कार देते हैं तो आपकी पर्सनैलिटी जो है वो एकदम मोरल होगी। आप किसी को सता नहीं सकते हैं, आप अपना काम सही समय पर करेंगे, सब कुछ आपका टाइम टेबल सब कुछ बंधा रहेगा। मतलब आप एक अच्छे इंसान, आप एक अच्छे नागरिक, गुड सिटीज़न बन करके उभरते हैं। तो कह रहे हैं कि दिस एंड प्रोडक्ट, ये जो एंड प्रोडक्ट है, जो पर्सनैलिटी है, कैन नॉट सस्टेन इटसेल्फ, खुद को कैन नॉट सस्टेन इटसेल्फ, खुद को बचा के नहीं रख सकता, विदाउट के बिना, किसके बिना, सीकिंग एंड एक्सरसाइजिंग इटसेल्फ, खुद को तलाशने में और खुद को तराशने में, एक्सरसाइज करने में, मतलब अपने ऊपर उसे काम करना पड़ेगा। किसी भी व्यक्ति को जो चाहता है कि उसकी जो मोरल पर्सनैलिटी है, उसकी पर्सनैलिटी अच्छी हो जाए, तो इसके लिए उसे खुद में तलाश करना होगा और खुद पर एक्सरसाइज करना होगा, खुद पर प्रयोग करने होंगे, खुद पर मेहनत करना होगा, अपने आप पर मेहनत करना होगा। और क्यों करना होगा अपने आप पर मेहनत सभी लोगों को? To bring about the, bring about का मतलब होता है कोई काम को, किसी काम को पूरा करना। टू ब्रिंग अबाउट, किसी काम को पूरा करना, और कौन से काम को पूरा करना? The approximation of the society. Society का जो अप्रॉक्सीमेशन है, अप्रॉक्सीमेशन का मतलब होता है नज़दीक जाना। सोसाइटी के नज़दीक जाने का जो काम है, जो लोग सोसाइटी के नज़दीक जाना चाहते हैं उन्हें अपनी मोरल पर्सनैलिटी को डेवलप करना ही पड़ेगा। क्योंकि अगर आपकी पर्सनैलिटी मोरल नहीं है, आपकी पर्सनैलिटी में अगर मोरलिटी नहीं है, नैतिकता नहीं है, तो आप समाज आपको पसंद नहीं करेगा, ठीक है, और आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे। अगर समाज मदद, सोसाइटी अगर आपकी मदद नहीं करेगी तो आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे। टू विच, जहाँ it is privileged to serve to a better, a juster and a moral graceful way of life, जहाँ पर to which it is privileged, उसे विशेषाधिकार प्राप्त है, उस व्यक्ति को विशेष अधिकार प्राप्त है, to serve to a better, कि वो एक बेटर, एक बेहतर, जस्टर न्यायपूर्ण, जस्ट वाला, जस्ट मतलब न्याय, जस्ट से ही बना है जस्टिस, न्यायाधीश, तो एक बेटर बेहतर, एक जस्टर और अधिक न्यायपूर्ण, and a more graceful way of life, और अधिक सुखद जिंदगी की सेवा करने का उसे मौका मिलेगा। मतलब वो अपनी ज़िंदगी की भी सेवा कर सकता है अगर उसकी पर्सनैलिटी अच्छी है तो, और समाज में रहने वाले लोगों के ज़िंदगी की भी सेवा कर सकता है। लाइफ की का जो वे है, जो तरीका है, वो अपना सुखद बना सकता है, ग्रेसफुल बना सकता है। The individual Can not grow, individual जो है मतलब अकेला आदमी जो है, कैन नॉट ग्रो, ग्रो नहीं कर सकता, वृद्धि नहीं कर सकता, इन फुल परफेक्शन, पूरे परफेक्शन के साथ, पूरी पूर्णता के साथ, without a corresponding advance of the collective social existence. ये जो कलेक्टिव सोशल एग्जिस्टेंस है, ये जो सामूहिक पूरा ग्रुप वाला सामूहिक जो सामाजिक अस्तित्व है, जो एग्जिस्टेंस है, अस्तित्व, उसकी स्थिति, अस्तित्व समझते हैं आप लोग, समझते होंगे, जो सामूहिक सामाजिक जो कलेक्टिव सोशल एग्जिस्टेंस है वो जब तक एडवांस नहीं होगा, वो जब तक आगे नहीं बढ़ेगा, तो उसके अनुसार वो व्यक्ति भी पूरे परफेक्शन के साथ ग्रो नहीं कर सकता है, कैन नॉट ग्रो, ग्रो नहीं कर सकता है। मतलब समाज को भी आगे बढ़ना होगा, समाज के हर लोगों को अपनी पर्सनैलिटी बढ़ानी होगी, ठीक है। अगला कहते हैं लेट अस रिजॉल्व, चलो हम लोग रिजॉल्व करते हैं, हल करते हैं, किसी समस्या का समाधान निकालते हैं। कौन सी समस्या, क्या करेंगे हम लोग? To get a whole heartedly engaged, कि हम लोग पूरे दिल के साथ इंगेज हो जाएं, मग्न हो जाएं, in these two aspects of work. काम करने का जो ये दो एस्पेक्ट है, ये जो दो पहलू है, उसमें हम लोग पूरी तरह लीन हो जाएं। और कौन से पहलू? इंडिविजुअल एंड सोशल, अपने लिए काम और समाज के लिए काम। पहले आप अपने पर्सनैलिटी के ऊपर में काम कीजिए, उसके बाद आप समाज की सेवा कर पाइएगा, उसके बाद ही आप समाज के लोगों को एक बेटर, एक जस्टर और एक ग्रेसफुल वे ऑफ लाइफ दे पाइएगा। अगर आपकी पर्सनैलिटी सही नहीं है तो आप समाज के लोगों की भी पर्सनैलिटी सही नहीं कर सकते, समाज का सुधार नहीं कर सकते। और अगर आपकी सोसाइटी नहीं सुधर पाई तो ये पूरा गांव, पूरा शहर, पूरा स्टेट, पूरा देश नहीं सुधर पाएगा। अपने ऊपर सबसे पहले काम करना ज़रूरी है, उसके बाद सोसाइटी के ऊपर काम करना ज़रूरी है। और दोनों का जो एस्पेक्ट है वो एकदम फ्रूटफुल है, एकदम फलदायक है, कोई भी एस्पेक्ट, कोई भी पहलू बुरा नहीं है। उसके बाद कहते हैं दिस ड्यूअल एफर्ट, ये जो दोहरा जो प्रयास है, ये जो ड्यूअल एफर्ट है, will give to the life, ये ज़िंदगी को देगा। क्या देगा ज़िंदगी को? हाँ, to the life of our state, हमारे स्टेट का जो लाइफ है, हमारे देश का जो लाइफ है, उसको वो देगा। हमारे देश की ज़िंदगी को ये जो दोहरा प्रयास है हमारा, इंडिविजुअल एंड सोसाइटी, सोशल के लिए जो हमारा प्रयास है, एफर्ट है, ये जो ड्यूअल एफर्ट है, विल गिव, देगा, to the life of our state, हमारे देश के ज़िंदगी को क्या देगा? ए स्पेशल फ्लेवर, एक स्पेशल फ्लेवर देगा, एक अलग फ्लेवर देगा। फ्लेवर आप लोग समझते हैं, अलग अलग फ्लेवर का चॉकलेट वगैरह सब आता है, खाते होंगे, तो वो अलग अलग प्रकार का फ्लेवर देगा, एक special flavour. For the state to us will not be just an organisation of power. For the state to us, हम लोगों के लिए ये जो स्टेट होगा, ये जो देश होगा, वो केवल एक पावर का ऑर्गेनाइजेशन नहीं होगा, एक शक्ति का संगठन नहीं होगा, ठीक है। हम सिर्फ अपनी पावर नहीं बढ़ाएंगे, बट ले बल्कि अ मोरल ऑर्गेनाइजेशन, बल्कि एक मोरल ऑर्गेनाइजेशन होगा, एक नैतिक संगठन होगा। हमारा देश सिर्फ ताकतवर नहीं होगा, बल्कि हमारा देश एक नैतिक देश होगा। Dr. Zakir Hussain कह रहे हैं it is a part of national temperament. ये जो है ये नेशनल टेम्परामेंट का पार्ट है। ये दोनों जो है ये नेशनल टेम्परामेंट, जो देश का जो टेम्परामेंट है, जो सोच है, उसका एक पार्ट है। And inheritance from the great leader, और हमारे महान नेताओं का ये इनहेरिटेंस है। इनहेरिटेंस का मतलब होता है जो हमारी, हमारे पूर्वज जो हमारे लिए छोड़ जाते हैं जो संपत्ति, वो, वो है। It is a part of, हाँ हो गया, इतना गाना बजने लगता है ना, पागल बना देगा ये सब। Great leader of our liberation movement, हमारा लिबरेशन मूवमेंट, जो हमारी आज़ादी का जो क्रांति हुआ था, जो लड़ाई हुई थी, जो आंदोलन हुआ था, लिबरेशन मूवमेंट, उसके जो महान नेता जो थे, उन्होंने उनका जो इनहेरिटेंस है, जो उनकी जो पैतृक संपत्ति जो वो हमको छोड़ कर गए हैं, वो है ये। और नेशनल टेम्परामेंट है कौन? हमारा देश होगा। और ये जो हम काम कर रहे हैं इसी से ना ये हो, सब पूरा होगा। हाँ, उसके बाद है Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi, that power should be used only for moral purpose. और जो Mahatma Gandhi है उन्होंने that power should be used only for moral purpose. Mahatma Gandhi ने कहा है कि वो जो पावर है, हमारा जो पावर है, हमारी जो ताकत है, जो हमारी शक्ति है, वो केवल मोरल पर्पस के लिए यूज़ की जाएगी, नैतिक उद्देश्य के लिए यूज़ किया जाएगा। और इसी उद्देश्य के साथ हमें अपना काम करते रहना चाहिए। The peace of a strong is what we shall dedicate ourselves to work. ये जो पीस ऑफ ए स्ट्रांग है, ऑफ द स्ट्रांग, ताकत की जो शांति है, हमारे पास जो ताकत रहने के बाद भी जो शांत रहने का जो गुण है, is what we shall dedicate ourselves to work. वो हम अपने आप को काम करने के लिए, काम के प्रति कितना समर्पित होते हैं, हम अपने काम के प्रति, देखिए जो इंसान अपने काम के प्रति डेडिकेट रहता है, अपने वर्क के प्रति डेडिकेटेड रहता है, वो हंड्रेड परसेंट उसकी मोरल पर्सनैलिटी अच्छी है, तभी वो अपने काम के प्रति डेडिकेटेड है, डेडिकेटेड है। अगर आप स्टूडेंट हैं और आप अच्छे से पढ़ रहे हैं, इसका मतलब है कि आपकी मोरल पर्सनैलिटी अच्छी है। अगर मैं टीचर हूँ और मैं एक व्लॉगर भी हूँ, आप लोग फेसबुक पे ज़रूर जाएं, देखिए मेरे पेज को Nishant sir सर्च कीजिएगा और देखिए वहाँ पर, ठीक है। तो अगर मैं व्लॉग बनाता हूँ थोड़ा कभी-कभी, हिंदी में भी बनाऊँगा, आपको अच्छा लगेगा, पक्का अच्छा लगेगा। तो अगर मैं जो भी हूँ वो अगर मैं पूरे डेडिकेशन के साथ करता हूँ तो इसका मतलब है कि मेरी जो मॉरल पर्सनैलिटी है वो बढ़िया है। I have full faith in my people, मुझे अपने लोगों में पूरा भरोसा है।
दैट कि दे विल ब्रिंग फोर्थ, कि वे लोग करेंगे, पैदा करेंगे। ब्रिंग फोर्थ का मतलब होता है जन्म देना। वे लोग जन्म देंगे, किसको जन्म देंगे? बच्चे को जन्म नहीं देंगे, ठीक है, जन्म देंगे। क्या जन्म देंगे? लेकिन एक एक काम कीजिए, आप लोग पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए Tutorial Planet को, और बेल आइकॉन दबा दीजिएगा, और कमेंट करके ज़रूर बताइए वीडियो कैसा लगा, और लाइक भी कर दीजिएगा। बोलने का ज़रूरत नहीं पड़ना चाहिए क्योंकि बहुत मेहनत से वीडियो बनाता हूँ आप लोगों के लिए, तो इतना कर सकते हैं आप लोग, ठीक है। देखिए, that they will bring forth the energy, वे लोग एनर्जी पैदा करेंगे, मेरे देश के लोग ताकत पैदा करेंगे। रिक्विसाइट, रिक्विसाइट का मतलब होता है ज़रूरी, जो ज़रूरी होगा for the satisfactory performance of this dual task. ये जो दोहरा टास्क है हमारा, ठीक है, पेन पर बिल्कुल नज़र गड़ा के रखिए आप लोग। ये जो हमारा ड्यूअल टास्क है, इंडिविजुअल और सोशल के जो हमारा ड्यूअल टास्क है, उस ड्यूअल टास्क का जो सेटिस्फैक्टरी परफॉर्मेंस है, जो संतोषजनक जो प्रदर्शन है हम लोग करेंगे अपना ड्यूअल टास्क, उसके लिए ज़रूरी जो एनर्जी है वो एनर्जी हमारे देश के लोग पैदा करेंगे। मुझे इस बात का पूरा भरोसा है और मुझे भी पूरा भरोसा है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और फेसबुक पर मेरे पेज को फॉलो कीजिएगा। It shall be my privilege to contribute my share, ये मेरा प्रिविलेज होगा, ये मेरी, मेरी, मेरा एकदम समझिए कि मेरे लिए भाग्यशाली होगा, मेरा अहोभाग्य होगा टू कंट्रीब्यूट माय शेयर, कि मैं अपना शेयर, मेरा जो शेयर है, जो मेरा हिस्सा है, वो मैं कंट्रीब्यूट करूं टू दिस इंचेंटिंग इंटरप्राइज। ये जो एकदम मनोहर जो इंटरप्राइज है, जो एकदम मनोहर जो काम है मेरे देश के लिए, इस देश के लिए मैं कुछ करूं, अपना हिस्से, हिस्सेदारी मैं प्रस्तुत करूं, इसमें मुझे बहुत खुशी मिलेगी और ये मेरे लिए एक विशेष अधिकार होगा, मेरे लिए एकदम सुखद का, सुखद का अनुभव होगा। Thank you so much. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो जो मैंने कहा वो कर दीजिए, और नहीं भी कीजिएगा तो कोई बात नहीं, मैं आपको गोली तो मार नहीं दूंगा। Thank you so much, bye bye, take care.